गाजयबाद में लगातार एटियम फ्रॉड पर लगाम लगाने की तमाम कोश्चों के बावजूद आखिरकार पुलिस को सफलता मिली है पुलिस ने एटियम फ्रॉड करने वाले चार श्वाफिर बदमाश्यों को गिरवतार कर लिया देखे रूट प्रदेश के बड़े शहरों में से एक गाजयबाद में एटियम के जरिये फ्रॉड करने की घटनाएं दिन प्रति दिन बढ़ती जा रही थी ऐसे में पुलिस के सामने बड़ी चुनौती थी कि कैसे भी जल से जल इन जाल साजी की घटनाओं को रोका जा सके जिसके लिए पुलिस ने अपने मुखबिर तंत को पूरी तरह से एक्टिव कर दिया और मुखबिर की सूशना पर ऐसी घटनाओं को अंजाम देने वारे छार आरोपियों को धर्दबूचा यह आरोपी एटियम के जरिये फ्रॉड किया करते थे गौतलब है कि गाजयबाद के कई थानों में ऐसे कई पिडित पहुँच रहे थे जो यह तहरीर लेकर आ रहे थे कि उनके साथ एटियम में फ्रॉड किया गया है वह पकड़े गए आरोपियों से की गई पुश्ताज में उन्होंने वताया कि वो एटियम में पैसा निकानने आए लोगों की एटियम कार को फर्जी एटियम कार से बदल देते थे और उनके ATM कार्ड के जरीए उनकी अकाउंट में पड़े पैसो पर सेंध लगा कर वहां से चंपत हो जाय करते थे पुलिस ने इन आरोपियों के पास से एक लगजरी कार जो की ATM फ्रॉड कर कमाई गई काली कमाई से ही खरीदी गई थी एक 315 बोर का तमंचा एक कार्टूस और हज़ारों रुपय की नगदी बरामत की है साथी साथ इनके पास से अलग-अलग बैंकों के लगभग 56 एटियम कार्ड भी बरामत हुए है इन्हें पकड़ना पुलिस के लिए एक चिनौती इसलिए भी थी क्योंकि इनमें से कुछ बदमाश दिल्ली के रहने वारी है जो कि उत्रप्रदेश के जिला गाजियाबाद में वारदात करने के बाद फरार हो जाय करते थे पर पुलिस ने अपनी सूझ भूज और सतरता से कड़ी मशक्कत के बाद इन चारो आरोपियों को गिरफतार कर लिया है फिलाल इने जेल भेशने की तैयारी की जा रही है इस मामले में अबारे सब्वादाता जितेंद्र भाटी ने शेत्रादिकारी इंद्रापुरम अभे कुमार मुश्या से खास बातचीत भी की है सुने क्या कुछ कहना है उनका गाजयाबाद के कोशांबी थानी पुलिस ने चार ऐसे आरोपियों को गिरफतार किया है जो की एटियम से फ्रॉड किया करते थे जाता जानकारी के लिए मवजूद हैं इंद्रापुरम के शेत्राप दिखारी अभी जी अभी जी बहुत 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 वागत है आपका निज्वर इंडिया पे आपसे जाना चाहेंगे कितनी बड़ी काम अभी है एक चुनोती थ चुनाओं का जब संकलन किया गया तो ग्यात हुआ कि चार लोगों का एक गैंग है जो अंकूर रिसी सर्वेस और अरुन का इनके द्वारा जो एटियम जिनमें गार्ड नहीं होते हैं वैसे एटियम में यह लोग बुजुर्ण या तकनीकी रूप से भिग जो कम हैं उनके अधियम से घुस के उनको टार्गेट करते थे उनका एटियम बदलके उनका पिन नंबर ग्यात करके उसके माध्यम से यह अपना पैसा निकालके उनके साथ ठगी करते थे इन चार लोगों को पकड़ने में कौसामरी प्रिस को अभी सबलता में लिए लगजरी गाड़ी भी मैकसिमम के क्रिमनल हिस्ट्री पुरानी है और बहुत दिनों से ऐसे कर्क्ति में लिप्त थे पिछले चाल-पांस सालों से उसी में ग्यात हुआ कि अरुन कुमार के नाम से यह इको स्पोर्ट्स है जो उसके दवारा इन ही इसी तरीके के फ्रॉड करके यह गाड़ी खरी द देखे एक तो हमारे पास पहले से सुचना थी जो बरामगी है उसी में उनके साथ ठगी हुई थी उनके एटीम बदल के वह पैसे बरामद भी हुए है इसके अलावा जितने एटीम बरामद हुए है उनके एकाउंट की डिटेल ग्यांद करके उन सम्मंदिस से बात चीत करक तो फिर उस पे अग्रिम कारवाई की जाए है उनके पास से चार ते कहां से आते थे क्योंकि गाज़ाद पुलिस से ग्रफतार किया है बड़ी चुनावती रहती है गाज़े बादियानी उत्तरपरदेश की सीमा में अपराद होता है और दिल्ली की तरफ बदमाच भाग ज इसे कितनी वड़ी चुनावति थी ये लोग कहां केंने तर्फ को दिल्ली में रएते थे इन लोगों का एक पुराना गैंग था पहले से ही आउपरेट कर रहे थे इन लिगों को सम्भी रूप से पकड़ने, कॉसाम्य